हेलो एवरीवन, आज है सेकंड जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Alok Industries के बारे में। आज कुछ ऐसा हुआ कि एक डेढ़ बजे यहाँ पर जो तेज़ी लगाना शुरू हुआ कि 20% का अपर सर्किट इसने लगा दिया। बेहतरीन तेज़ी यहाँ पर देखने को मिल गई और देखा जाए तो अगर लोअर लेवल से कंपेयर करेंगे तो तेज़ी और भी ज़्यादा बड़ी थी। और देखो, जब भी खबर आती है तेज़ी देखने को मिलती है और आज इतनी बड़ी तेज़ी जब आई है तो जाहिर सी बात है कोई बड़ी खबर ही इसके पीछे रही होगी। बात करेंगे उसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो 20% की तेज़ी यहाँ पर आई है। पिछले एक महीने में अगर हम बात करें तो 28% की तेज़ी। देखो तेज़ी थी, फिर लंबे समय तक कंसोलिडेट किया और आज एक झटके में पूरी कसर पूरी कर दी इसने। एक साल का ग्राफ देखोगे तो आप 63% का ग्रोथ है। लोअर लेवल से कंपेयर करोगे जो कि यहाँ पर था दस रुपये साठ पैसे का, उसके मुकाबले तो 100% से भी ज़्यादा का ग्रोथ है। ऑलमोस्ट एक सौ चालीस परसेंट का मैं ग्रोथ कहूँगा यहाँ पर कि शानदार तेज़ी है, शानदार तेज़ी यहाँ पर देखने को मिली है। और देखो तेज़ी आती है कंसोलिडेट करता है, तेज़ी आती है कंसोलिडेट करता है, तेज़ी आती है कंसोलिडेट करता है, तेज़ी आई थोड़ी बहुत और तेज़ी रहेगी, वापस थोड़ा बहुत गिरावट आएगा, लेकिन वापस से भागेगा भी ज़रूर। और तेज़ी अगर हम बात करें यहाँ पर तो ये ऑलरेडी डिसाइडेड था कि तेज़ी तो आएगी। और ये जो तेज़ी आई है उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि जो रिलायंस की एनुअल जनरल मीटिंग हुई थी और तब रिलायंस ने 7000 करोड़ रुपए प्रॉमिस करे थे Alok Industries को, और उसके बाद 14 रुपए से एक बड़ी रफ्तार आई थी, यहाँ पर 22 रुपए तक शेयर गया था, बाद में कंसोलिडेट करा, बाद में दोबारा जब इसको लेकर खबर आई भागना शुरू कर गया, बाद में कंसोलिडेट करा और आज फिर से वही अपडेट है। और देखा जाए तो इस बार ये चीज़ हो चुकी है कि रिलायंस ने 9% स्टेक अक्वायर करा है Alok Industries का प्रेफरेंशियल शेयर्स के अलॉटमेंट के थ्रू, और 3,330 करोड़ रुपए इन्होंने दिए हैं। और ये बड़ी बात है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो Reliance Industries subscribe to 9% non convertible redeemable preferential shares of Alok Industries for 3,300 crore on Tuesday. RIL is a promoter. अभी अगर हम रिलायंस की बात कर, अगर करें तो वो तकरीबन 40% की होल्डिंग है उनके पास, आलोक के पास, और वही अभी प्रमोटर्स है। और यहाँ पर एडिशनली उन्होंने ये अक्वायर करा है। यहाँ पर देखिए, the acquisition of this preferential share is a related party transaction approved by the shareholder of the company and is on an arm's length basis. यहाँ पर प्रमोटर ग्रुप अभी अगर देखो तो भैया रिलायंस ही है, और रिलायंस ने ही जो प्रॉमिस करा था उसको यहाँ पर फुलफिल करा है, और ये अच्छी बात है, काफ़ी अच्छी बात है। और जिसके चलते कह सकते हैं कि यहाँ पर जैसे ही ये खबर ब्रेक हुई एकदम से तेज़ी आ गई। क्योंकि देखो भैया इतना सारा पैसा जब Alok Industries के पास आया है तो एक चीज़ ये होगी, थोड़ा सा कर्जा चुकता होगा। उसके अलावा अगर हम बात करें तो जो फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट है वो बेहतर होने के चांसेस ज़्यादा यहाँ पर बनेंगे।
कंपनी अपनी कैपेसिटी को बढ़ाएंगे आने वाले टाइम में और जिसका प्रोडक्शन वगैरह बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है इनके रेवेन्यू में भी आपको बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। और आज वॉल्यूम देखो भाई साहब, आज वॉल्यूम देखो 9 करोड़ 36 लाख से भी ज़्यादा की क्वांटिटी में आज शेयर यहाँ पर ट्रेड होते नजर आए Alok Industries में। इतना ही नहीं, कंपनी में अगर हम बात करें तो according to money control user 78% लोग कह रहे खरीदारी करो, 22% लोग कह रहे बेचो और भाग जाओ। कंपनी के देखो नंबर अच्छे नहीं है, हालांकि 2022-23 में काफ़ी बड़ी तेज़ी आई इनके रेवेन्यू में और प्रॉफिट में देखा जाए तो भाई साहब वो है नहीं, लॉस ही है। लेकिन अगर आप क्वार्टरली परफॉर्मेंस देखोगे तो थोड़ी सी निराशाजनक यहाँ पर ज़रूर है। लगातार इनके रेवेन्यू में डिक्लाइन आ रहा है। अगर आप देखो लगातार ये गिर रहा है, 1700 करोड़ से गिरकर ये 1360 करोड़ पर आया। लगातार पिछले 3 क्वार्टर में रेवेन्यू में डिक्लाइन है और प्रॉफिट तो है नहीं, कंपनी लगातार लॉस ही कर रही है और बड़े बड़े लॉस कर रही है। लेकिन अगर रिलायंस के इस एफर्ट के बाद अगर चीज़ें टर्न अराउंड होगी यहाँ पर तो भाई साहब बहुत बेहतरीन चीज़ होगी ये। अगर वापस से कंपनी प्रॉफिटेबल हो जाती है, रेवेन्यू में बढ़ोतरी देखने को मिल जाती है, तो चीज़ें बेहतर होने के चांसेस और ज़्यादा हो जाएंगे यहाँ पर। अगर हम वैल्यूएशन की बात करें तो जाहिर सी बात है जब कंपनी लॉस करे तो उसका पी आपको नेगेटिव में ही देखने को मिलेगा। शेयर होल्डिंग की अगर हम बात करें तो प्रमोटर के पास 75% की होल्डिंग है। प्रमोटर कौन है यहाँ पर? रिलायंस इंडस्ट्रीज़ है। 40% की होल्डिंग यहाँ पर रिलायंस लेकर बैठे हैं और जेएम फाइनेंशियल के पास 35% की होल्डिंग है, वो भी भैया रिलायंस का ही है। तो भैया कुल मिलाकर रिलायंस ही इनके करता धरता कह लो जो है। म्यूचुअल फंड के पास 0.02% की होल्डिंग है, डोमेस्टिक के पास 0.32% की होल्डिंग है, एफ आई एल्स यहाँ पर 2.16% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं, रिटेल और अदर की मिलाकर 22.50% की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 16.61% की होल्डिंग के साथ यहाँ पर बैठे हैं। देखिए ओवरऑल आज की जो खबर आई वाकई ने उसकी वजह से शेयर में तेज़ी आई, लेकिन अगर देखा जाए तो ऑलरेडी इस खबर के चलते पहले भी तेज़ी आ चुकी थी जब रिलायंस की एनुअल जनरल मीटिंग हुई थी और 14 रुपये से शेयर 22 पे गया था लगातार, बाद में कंसोलिडेट भी गया लेकिन वापस से तेज़ी अभी आ गई और ये एक अच्छी बात है, अच्छी बात है ये। और अभी अगर इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स भी अगर इम्प्रूव हो जाएंगे तो चीज़ें और बेहतर हो जाएगी इनके लिए, क्योंकि देखा जाए तो गवर्नमेंट तो फोकस अपनी तरफ से कुछ प्रयास कर ही रही है टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ को और ज़्यादा ग्रो करने के लिए। गवर्नमेंट की तरफ से भी इंसेंटिव प्रोग्राम्स वगैरह शुरू करे गए हैं। गवर्नमेंट भी चाहती है कि भैया जो भी टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ है, जो भी कंपनीज़ है, वो ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को प्रोड्यूस करे और इंडिया के बाहर भी उसको बेचे, जो कि अच्छी बात है। यहाँ पर इंसेंटिव प्रोग्राम शुरू हुए ज़रूर है, लेकिन अभी भी आलोक उसका पार्ट नहीं है। लेकिन अगर ये अपने प्रोडक्शन को बढ़ाने में कामयाब हो जाता है तो वो भी एक, एक बेनिफिशियरी बन सकता है उसका। यहाँ पर मैं इतना ही कहूँगा कि रिलायंस एफर्ट तो डाल रहा है, ठीक है, अच्छा खासा पैसा दे रहा है इनको, और अगर उसके चलते चीज़ें बेहतर होने के चांसेस भी है।
और यही वजह है कि शेयर में आपको लगातार तेज़ी देखने को मिल रही है। अगर इसके लोअर लेवल से कंपेयर करेंगे तो 140 145% का ये ग्रोथ दिखा चुका है, क्योंकि दस रुपये साठ पैसे का ये शेयर था फरवरी महीने में, तब से लेकर अब तक अगर हम देखें तो ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि यहाँ पर 140 145% का ग्रोथ तो आ चुका है। डबल से भी ज़्यादा पैसा इसने बना कर दिया ज़रूर है। और आज एक खबर के चलते तेज़ी आई ज़रूर है, लेकिन अगेन मैं यहाँ पर ये कहना चाहूँगा कि इससे पहले भी इस खबर के चलते चौदह रुपये से शेयर बाईस पे गया था, लेकिन बाद में करेक्शन आया था, तो एक छोटा सा करेक्शन था, वापस से भागा, वापस ये गिरा, वापस तेज़ी आई। हो सकता है कि यहाँ से ये सत्ताईस रुपये तक भी चला जाए, लेकिन बाद में वापस से गिर कर ये तेईस चौबीस का मुंह देखने ज़रूर आएगा, ठीक है। फिर वापस वहाँ पे कुछ टाइम बिताएगा, फिर वापस दौड़ने की तैयारी करेगा, अट्ठाईस तीस पे जाएगा, तो वो होगा यहाँ पर। तो अभी अगर आपके पास है तो भैया लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं। लेकिन हाँ, इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स भी उतने ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे कि नंबर्स किस तरीके से आते हैं, कैसा नंबर रिप्रेजेंट करते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव, वो भी देखना इंटरेस्टिंग होगा यहाँ पर। तो अगर है तो होल्ड करो, लेकिन जहाँ तक बात आती है फ्रेश बाइंग की, तो बाय ऑन डिप्स का अप्रोच होना चाहिए यहाँ पर। और अगेन मैं कहूँगा कि किसी भी एक लेवल पे बहुत सारे शेयर नहीं, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा आज बीस परसेंट की तेज़ी दिखाई है, कल को शायद तीन चार परसेंट और ऊपर दौड़ जाए, लेकिन उसके बाद आपको फिर सात आठ नौ दस परसेंट के करेक्शन के लिए तैयार भी रहना पड़ेगा और तब खरीदारी के मौके यहाँ पर बनते हुए नज़र आ सकते हैं। हालांकि फ्यूचर मुझे उतना बुरा नहीं लगता है इस कंपनी का, लेकिन एक जो डर है काफ़ी लोगों के मन में है, काफ़ी सवाल इसको लेकर भी आते हैं कि Alok Industries को जब रिलायंस ने ख़रीदा था, क्योंकि देखो आलोक कंपनी बर्बाद हो गई थी, एनसीएलटी में इसको ख़रीदा गया था, तो वहाँ पे था कि इतने साल तक वो इसको डीलिस्ट नहीं करवा सकते, और आने वाले टाइम में जब वो समय लिमिट पूरी हो जाएगी तो रिलायंस इसको डीलिस्ट करवाएगी, क्या करवाएगी कुछ कह नहीं सकते। लेकिन हालांकि जब भी ऐसा कुछ होगा एडवांस में हमें पता चल ही जाएगा, तो, तो तब की बात तब करेंगे। लेकिन अभी के लिए मुझे लगता है कि रिलायंस के जो एफर्ट है, जो न्यूज़ आ रही है उसके चलते तेज़ी डेफिनेटली है, लेकिन अभी थोड़ी बहुत और तेज़ी के बाद हल्का फुल्का करेक्शन आएगा, जो कि इससे पहले भी अगर आप ग्राफ देखोगे तो पता चलता है कि बड़ी रफ्तार के बाद गिरावट आई, लेकिन उतनी नहीं आई जहां से ये भागना शुरू हुआ था। फिर इसने रफ्तार पकड़ाई, फिर गिरावट आई, लेकिन उतनी नहीं आई जहां से इसने भागना शुरू किया था। फिर तेज़ी बनी है, फिर गिरावट आई, लेकिन उतनी नहीं जहां से भागना शुरू किया था। तो इस बार भी कुछ ऐसा ही होगा। अभी जैसे कि इक्कीस रुपये से इसने भागना शुरू करा है तो वापस ये इक्कीस रुपये पर नहीं आएगा, बीस रुपये पर ये वापस नहीं आएगा, ठीक है। अगर ये वापस गिरकर आता भी है तो शायद तेईस रुपये के करीब जाएगा, वहाँ से वापस पहिया घूम जाएगा इसका। तो नज़र रखिए इसके ऊपर, और यही कहूँगा कि देखते हैं कि रिलायंस किस तरीके से इसको टर्न अराउंड कर पाते हैं। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल में अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Alok Industries के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.